Welcome to my channel. Yes, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ EVS और GK conversation का सिलेबस नर्सरी, Lkg और Ukg स्टूडेंट्स के लिए आपने कितना सिलेबस इन स्टूडेंट्स को करवाना है, ये मैं आज आपको अपनी वीडियो में बताऊंगी कि आपने किस तरह से करवाना है और कितना सिलेबस इन इन क्लासेस में होना चाहिए। हाँ जी, सबसे पहले हैं GK conversation के क्वेश्चंस। GK conversation के ये सभी क्वेश्चंस जो कि बहुत से क्वेश्चंस हैं, ये आ, एक वीडियो में कवर नहीं हो सकते, तो इन सभी क्वेश्चंस को मैंने अपने चैनल पर अपने वीडियोस ये डाली हुई हैं, जो कि nursery kids GK conversation part one से लेकर पार्ट फिफ्थ तक हैं। इसके फाइव पार्ट हैं जो कि हैं Rajesh Saini teaching techniques channel पर जाकर आप देखोगे तो उस चैनल पर ये सभी सीरीज़ में मैंने जीके के क्वेश्चंस डाले हुए हैं, तो इसलिए अभी मैं इन क्वेश्चंस को रिपीट नहीं करती हूँ, आप वहाँ जाकर मेरे ये सभी क्वेश्चंस देख सकते हैं। नेक्स्ट जो प्राइमरी सेक्शन में या फिर नर्सरी, Lkg और Ukg क्लास में क्वेश्चंस करवाए जाते हैं वो आगे चलिए मैं बताती हूँ आपको। Days of the week with colours, days of the week with colours, हमने कलर्स ये साथ में लिए हैं इनके, ठीक है। आप चाहो तो अलग से सिर्फ डेज ऑफ the week भी करवा सकते हो, जैसे कि Sunday golden, Monday white, Tuesday red, Wednesday green, Thursday yellow, Friday orange, Saturday black. उसके बाद आ जाते हैं हमारे डेज ऑफ वीक करवाने के बाद हमारे हैं इसमें months of the year, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Days of the week, months of the year. उसके बाद मैंने लिए हैं golden words. Golden words, thank you, sorry, please, excuse me, pardon me. उसके बाद आ जाती हैं हमारे गुड हैबिट्स, जो कि बच्चों को जीके में हम करवाते हैं। यस, EVS में भी आ जाती हैं ये। Get up early in the morning, wish your elders, brush your teeth, take a bath daily, comb your hair, trim your nails, polish your shoes, wash your hands before and after meal.
उसके बाद हम चलते हैं इनका फुल सिलेबस जो हम EVS का करवाते हैं बच्चों को नर्सरी क्लास, Lkg क्लास और Ukg क्लास में। उसमें सबसे पहले आ जाते हैं हमारे पास फ्लावर्स नेम। फ्लावर्स आपने बच्चों को लर्न करवाने हैं, जैसे कि rose, lotus, jasmine, marigold, sunflower. इसके अलावा आप और भी फ्लावर्स ले सकते हो बच्चों को लर्न करवाने के लिए। और इन्हें लर्न करवाते हुए आपने उन्हें शो करते हुए, अगर आपके पास पिक्चर्स भी हैं तो आपने शो भी करना है, उन्हें दिखाना भी है, या फिर अगर आपके घर में फ्लावर्स लगे हैं तो वो दिखाकर भी आप उन्हें करवा सकते हो। ऐसे ही फ्रूट्स और वेजिटेबल जो भी एनिमल्स आप पिक्चर्स के साथ या फिर दिखाते हुए बच्चों को लर्न करवा सकते हो। देन है हमारे फ्लावर्स नेम के बाद फ्रूट्स नेम। इनमें apple, mango, banana, grapes, orange, pear, इसके अलावा और भी आप करवा सकते हो। मैंने फ़िलहाल इसमें फाइव फाइव ही लिए हैं। नेक्स्ट है वेजिटेबल्स नेम, ये आ जाती हैं हमारे tomato, potato, onion, peas, brinjal, lady fingers आप करवा सकते हो। यस, नेक्स्ट आ जाते हैं एनिमल्स। एनिमल्स हमारे टू पार्ट्स में आ जाते हैं, पेट एनिमल्स और वाइल्ड एनिमल्स। के पेट एनिमल्स कौन से होते हैं और वाइल्ड एनिमल्स कौन से होते हैं, ये बच्चों को आपने बताना है। पेट एनिमल्स में dog, cow, horse, cat, camel, इस तरह से हमारे जो हैं वो हैं पेट एनिमल्स। और इनके आपने ये भी बताना है कि इनके होम्स कौन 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 से हैं, पेट और wild animals and their homes. Dog का होम क्या है? डॉग कहाँ पर रहता है? Kennel. Cow shed, horse stable. उसके बाद आ जाते हैं हमारे वाइल्ड एनिमल्स। वाइल्ड एनिमल्स कहाँ रहते हैं? जंगल में। They lives in a forest. Okay, and the wild animals are lion, tiger, bear, elephant और फॉक्स। नेक्स्ट है कलर्स। कलर्स बच्चों को रिकॉग्नाइज करवाने, red, yellow, green, blue, black, इस तरह से कलर्स भी आप उन्हें शो करके बता सकते हो। उसके बाद आ, आ जाती हैं हमारी शेप्स। शेप्स भी circle, square, triangle, oval, rectangle. अभी मैं आपको ओरल में ही करवा रही हूँ। आपने इन्हें बच्चों को शो करते हुए ही सिखानी है ताकि आप बच्चों को अच्छे से रिकॉग्नाइज हो सकें। अभी मैं आपको सिलेबस ही बता रही हूँ कि कितना कितना सिलेबस है और आपने कैसे करवाना है। नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट हमारे थ्री टाइप्स में है, land transport, water transport and air transport. Land transport में car, bus, jeep, bike, bicycle वगैरह आ जाते हैं। एंड वाटर ट्रांसपोर्ट में boat, ship, air transport, aeroplane, helicopter. Next है हमारे जो आते हैं एक्शन वर्ड्स, और इन्हें डूइंग वर्ड्स भी बोलते हैं। डूइंग वर्ड्स और action words, these are reading, writing, sitting, walking, eating, singing. उसके बाद आ जाते हैं अवर हेल्पर्स, जैसे कि doctor, plumber, pilot, mason, electrician and postman. Next है season, season summer season, winter season, autumn season and rainy season. ये भी आपने बच्चों को दिखानी है पिक्चर्स इनकी, और उसके साथ ही बच्चों को रिकॉग्नाइज करवाने हैं कि ये कौन-कौन से सीज़न हैं। Next body parts, body parts head, hair, eyes, ear, nose, lips, cheek, chin, teeth, tongue, shoulders, chest, belly, thigh, knee, foot. आप जब भी आप बच्चों को बॉडी पार्ट्स करवाते हैं तो ऊपर से नीचे तक सीक्वेंस में आपने करवाने हैं ताकि बच्चों को याद रहें। जैसे कि सबसे पहले हो गया हमारा, अ, हेड हो गया, हेयर, फोरहेड, आईज, ठीक है, nose, lips, teeth, tongue, ear, cheeks, chin, neck, shoulders, ठीक है, आर्म, अ, एल्बो, हैंड्स, फिंगर्स, हाँ, रिस्ट, उसके बाद chest, belly button, thigh, knee, leg, foot, toes, heel, ankle. इस तरह से आपने सीरियल वाइज करवाने हैं। जब आप डेली इस तरह से सीरियल वाइज करवाओगे तो बच्चों को आसानी से लर्न हो जाएंगे। नेक्स्ट है जो हमारे माई फैमिली से रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाते हैं इसमें। माई, माई फैमिली बच्चों को पता होना चाहिए फैमिली के बारे में, जैसे कि father, mother, grandfather, grandmother, brother, sister, हमारे कज़न, अंकल, आंटी, इस तरह से फैमिली के बारे में बच्चों को बताना। उसके बाद माई क्लासरूम, जैसे क्लासरूम में बच्चों के क्या-क्या होता है, टेबल, चेयर, टीचर हैं, स्टूडेंट्स हैं, ब्लैक बोर्ड है, चॉक है, डस्टर है। इसके अलावा अगर स्मार्ट क्लासेस हैं तो स्मार्ट क्लास में जैसे कि प्रोजेक्ट के ऊपर ही या स्क्रीन के ऊपर दिखाया जाता है बच्चों को कि किस तरह से उन्हें पढ़ाया जाता है। इस तरह से ये आज की मेरी वीडियो में है EVS का कोई का सिलेबस जो कि नर्सरी, LKG और UKG क्लास के बच्चों को करवाया जाता है। ये फुल सिलेबस है। और ये जो GK के क्वेश्चंस हैं ये आप मेरी दूसरी video Rajesh Saini teaching techniques में, जो कि एक पूरी सीरीज़ है बनी हुई, उसमें जाकर आप देख सकते हो। बहुत अच्छे से, बहुत डिटेल में उन वीडियोस में मैंने समझा रखा है कि किस तरह से बच्चों को ये GK के क्वेश्चंस करवाने हैं। आज की मेरी वीडियो इतनी ही। Thank you, have a nice day.